हेलो चिल्ड्रन, कुसुम मैम की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम चौथी कक्षा की गणित की पाठ्यपुस्तक हंसते खेलते का चैप्टर तीन प्रातः और सायं में आने वाले सवालों को हल करना सीखेंगे। और आज इस चैप्टर की मेरी ये थर्ड वीडियो है। इससे पहले भी मैंने दो वीडियो और भी बना रखी है। अगर आपने उन पर दिए गए सवालों को हल करना नहीं सीखा है तो मेरे चैनल online study hub की प्लेलिस्ट में जाकर आप उन सवालों को हल करना सीख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक और बात बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और आप अगर अभी तक मेरे चैनल का हिस्सा नहीं बने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो देखिए, आज हम शुरुआत कर रहे हैं यहाँ से। नीचे दिखाए गए कार्यों में कितना समय लगता है अनुमान लगाएं और लिखें। तो देखिए, यहाँ पर नीचे कुछ कार्य दिए गए हैं। जैसे यहाँ पर माँ खाना बना रही है, है ना, तो खाना बनाने में कितना टाइम लगता है, जितना भी टाइम लगता है वो अनुमान से लिखना है बच्चों। जैसे कि इसमें लगेगा, रोटियां बना रही है तो उसमें लगेगा आधा घंटा। अब यह ब्रश कर रहा है, ब्रश करने में कितना टाइम लगेगा, इसमें पाँच मिनट ब्रश करने में लग जाएंगे। यहाँ पर कपड़े धो रहा है ये आदमी, तो कितना टाइम लगेगा, इसको दो घंटे लिख सकते हैं हम, अनुमान है ये हमारा। यहाँ पर ये बच्चा खेल रहा है, खेल रहा है तो ये कितने देर तक खेल सकता है, हो सकता है ये आधा घंटा इसको खेलने में लग जाए, तो हम यहाँ लिखेंगे आधा घंटा। अब ये नहा रहा है, नहाने में कितना टाइम लगता है, दस मिनट नहाने में लगते हैं। ये पौधों को पानी दे रहा है, इस पौधे को पानी देने में कितने मिनट लगेंगे, दो तीन मिनट तो जरूर लग जाएंगे, है ना। तो इस तरह से हमें ये अनुमान ही लगाना था और लिखना है। आप भी अपना अनुमान लगाइए और आपको अपने तरफ से ही यहाँ पर टाइम लिखना है। अब आगे है, ये कहता है कि मेरी माँ कहती है कि मैं नहाने में बहुत समय लगाता हूँ। इस बात पर ये कहता है चलो अच्छा, कुछ ऐसे काम बताएं जिन्हें करने में हमें लगभग एक मिनट का समय लगता है। अब जैसे कि यहाँ दे रखा है जूतों के फीते बांधना, तो जूतों के फीते बांधने में एक मिनट से ज़्यादा समय बच्चे लगा देते हैं, है ना। और क्या काम हो सकता है जिसमें एक मिनट से ज़्यादा टाइम लगता है, बताओ। हाँ, मटके से पानी लेकर पीने में भी, है ना, मटके से पानी पीने में, पीने में। अब आगे और बताओ क्या हो सकता है। हाँ, दरवाजे पर ताला लगाने में, है ना, और बताओ बच्चों। हम्म और है जैसे कि खाना खाने में। अब यहाँ दे रखा है, करें और लिखें कि तुम एक मिनट में ये क्रियाएं कितनी बार कर सकते हो। तो यहाँ पर जो क्रियाएं दे रखी है बच्चों, एक मिनट में कितनी बार कर सकते हो वो हमें बताना है। जैसे गिनती बोलना एक से दस तक, एक से दस तक गिनती आप कितनी बार बोल सकते हैं, तो ये क्रिया आपको पहले करके देखनी है। घड़ी में देखना है एक बार एक मिनट में आप कितनी बार कर पाते हैं, उसी हिसाब से आपको लिखना। मान लो एक से दस तक गिनती एक मिनट में आपने बोल दी है बीस बार, तो इस तरह से आपको लिखना है बीस बार। अब जैसे ताली बजाना, ताली बजाना एक मिनट में कितनी बार ताली बजा सकते हैं, मान लो आपने बजाई है साठ बार, तो इस तरह से आपको लिखना है। अब आगे है जैसे आंख झपकाना, कितनी बार आपकी आंख एक मिनट में झपकी है वो आपको यहाँ पर लिखना है। अब जैसे कि उठक बैठक लगाना, उठक बैठक एक मिनट में आप कितनी लगा सकते हैं, मान लो आप एक मिनट में उठक बैठक लगा सकते हैं तीस, तो मैंने यहाँ पर ये लिख दिए, मेरे अंदाजे से है बच्चों, आपको खुद ये सभी क्रियाएं करके उसके बाद ही यहाँ पर लिखना है, मेरे वाले की नकल नहीं करनी है। अब जैसे कि अपना नाम बोलना, एक मिनट में आप अपना नाम जो है वो कितनी बार बोल पाएंगे, तो वो बताना आपको कि एक मिनट में कितनी बार बोले, बीस बार, पच्चीस बार, तीस बार। अपने दोस्तों के नाम बोलना, अपने दोस्तों के नाम आप कितनी बार बोल पाए हैं वो इस तरह से यहाँ पर लिखना है। गेंद के टप्पे लगाना, गेंद के नीचे धरती में मारकर टप्पे जो लगाते हैं ना दीवार पे या इस तरह से ठप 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 इस तरह से, वो एक मिनट में आपने कितनी बार वो क्रिया की है। जैसे मान लो आपने की सत्रह बार, तो यहाँ पर लिख दिया हमने सत्रह। अब आगे है तुम कितनी देर तक ये कर सकते हो, आंखों को न झपकाना। तो अब कितनी देर तक आंखें आपकी बिना झपकाए रह सकते हैं, मान लो आप रह गए हो बीस सेकंड तक। इस तरह से हाथ पर पांच किताबें रखकर खड़े होना, हाथ पर पांच किताबें रखकर आप कितनी देर तक खड़े हो सकते हो, मान लो आप रह सकते हो पांच मिनट। आपको ये देखना है, खुद करके भी देखना है और फिर उसी हिसाब से यहाँ पर आपको टाइम लिखना है। अब है एक पैर पर कूदना, एक पैर पर कूदना, तो एक पैर पर कितनी मिनट तक आप कूद सकते हो, मान लो आप कूदे हो चार मिनट तक, तो यहाँ पर लिख दिया चार मिनट। अब है जैसे कि बिना बोले बैठना, बिना बोले बैठना है बच्चों, आपको कितने घंटे तक रह सकते हैं आप बिना बोले, तो एक दिन ये काम भी जरूर करके देखना कि आप एक दिन में कितने घंटे तक नहीं बोले, कितनी देर तक जो है बिना बोले रह सकते हैं। तो मान लो आप रह गए हो तीन, तीन घंटे, सॉरी मिनट नहीं, तीन घंटे, ठीक है। अब है एक सांस में गिनती गिनना, एक सांस में गिनती कितनी जो है वो गिन सकते हो कितनी देर तक, एक सांस में, हो सकता है एक मिनट तक आपने गिनती बोल ली हो। अब है एक पैर पर खड़े होना, एक पैर पर खड़ा कितनी देर तक रह सकते हैं, तो ये करके भी देखना आपको, एक पैर पर खड़ा होके और फिर घड़ी में टाइम देखना कि कितनी देर आप खड़े रह चुके हो, और वो आपको लिख देना। मान लो आप रह गए हो सात मिनट तक, तो आपको यहाँ पर लिखना है सात मिनट। अब आगे दे रखा है इसने इसी तरह से कि गणित का गृह कार्य करने में, गणित का होमवर्क जब आप कर रहे हैं तो आपको कितना टाइम लगता है। हाँ, तो जितना टाइम आपको लगता है बच्चों जब भी आप काम करते हैं तो वो आपको यहाँ पर लिखना है। अब इसका भी अंदाजा मैं तो क्या लगाऊं, अब आपको ही खुद ही पता होना चाहिए। कई बच्चे जो है गणित में काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं, जल्दी काम कर देते हैं, कई बच्चे कर नहीं पाते हैं, थोड़ा कम समझ में आता है तो उनको टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है। उस हिसाब से जितना भी आपको यहाँ पर टाइम लगता है, मान लो आपको लगता है बीस मिनट तो आप बीस मिनट लिख सकते हैं, एक घंटा तो एक घंटा लिख सकते हैं। अब आगे इसने कहा है कुछ ऐसे काम बताएं जिन्हें करने में तुम्हें लगभग एक घंटा लगता है। अब एक घंटे वाले काम को आपको यहाँ पर लिखना है कि जो काम करने में आपको एक घंटा लगता है। तो कौन-कौन से कामों में एक घंटा लगता है बताओ। तो कई बच्चों को तो गणित का कार्य करने में भी एक घंटा लगता है, है ना, तो ये भी हो सकता है। अब आगे है जैसे कि आप कुछ खेल खेल रहे हो, यानी कि जैसे क्रिकेट खेल रहे हो तो क्रिकेट खेलने में भी एक घंटा लग जाता है, खेल खेलने में भी, है ना, कोई भी खेल खेलते हैं। अब योगा करने में भी एक घंटे से ज़्यादा टाइम लग जाता है। और आगे है स्कूल के लिए तैयार होने में भी, स्कूल के लिए तैयार होते हो तो इसके लिए एक घंटा टाइम लग जाता है, है ना, और एक घंटे से ज़्यादा का टाइम भी लग सकता है कई बच्चों को तो। आगे और भी है जैसे कि बस में से अगर बस से स्कूल पहुंचते हो, अगर दूर है आपका स्कूल तो उसमें भी एक घंटा लग जाता है। या फिर आप और जो ऐसा कार्य कर पाते हैं जिसमें एक घंटे का टाइम लगता है तो आपको वो यहाँ पर लिखना है। आगे है बताएं इन कामों को करने में एक घंटे से ज़्यादा समय लगता है या कम। अब यहाँ पर देखो कुछ और भी काम दे रखे हैं, हमें बताना है कि इन कामों को करने में एक घंटा घंटे से ज़्यादा का टाइम लगता है या कम का टाइम लगता है। अब जैसे कि है यहाँ सब्जी काटने में, तो सब्जी काटने में कितना टाइम लगेगा बताओ। हम्म, कितना लगता है? एक घंटे से कम टाइम लगता है सब्जी काटने में तो। अब है पेड़ पर चढ़ने में, यहाँ पर बच्चों एक और बात बता देना चाहती हूँ, सब्जी यानी कि सब्जी पर भी डिपेंड करता है कि कितनी सब्जी है, ठीक है। अगर मान लो है किसी पूरी बारात के लिए ही सब्जी काटी जा रही है तो उसमें तो एक घंटे से ज्यादा भी टाइम लग जाएगा, है ना।
और अब आगे है पेड़ पर चढ़ने में। पेड़ पर चढ़ने में कितना टाइम लगता है? एक घंटे से कम टाइम लगता है है ना? स्कूल का गृह कार्य करने में तो स्कूल के गृह कार्य में तो एक घंटे से ज़्यादा का टाइम लगता है। मम्मी पापा को खाना बनाने में, मम्मी या पापा को खाना बनाने में एक घंटे से कम लगता है या ज़्यादा लगता है? हाँ एक घंटा तो लग भी जाता है है ना? और थोड़ा कम भी हो सकता है तो यहाँ पर हम कम ही लिखेंगे। दोस्तों के साथ खेलने में, दोस्तों के साथ जब हम खेल रहे होते हैं तो बच्चों में टाइम का पता ही नहीं चलता, है ना? तो एक घंटे से ज़्यादा टाइम तो लगता ही लगता है है ना? तो यहाँ पर आएगा अधिक टाइम लगता है, एक घंटे से ज़्यादा टाइम लगता है। तो बच्चों, आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको घड़ी में टाइम देखना भी सिखाऊंगी, क्योंकि आगे का जो ये चैप्टर में है उसमें टाइम के बारे में ही है। तो हम फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में घड़ी के टाइम के साथ। तो बच्चों, तब तक के लिए बाय।